Janardan Jakhar यानी रणबीर kapoor एक बहुत ही सिंपल सा लड़का है जो दिल्ली में रहता है और वो सपने देखता है एक फेमस बहुत ही पॉपुलर म्यूजिशियन बनने का। ऑफ कोर्स उनके दोस्त उनकी मजाक उड़ाते हैं because वो सोचते हैं ये कभी कुछ नहीं बन पाएगा। एक आदमी है खटाना यानी कुमुद मिश्रा, जो इन अ वे उनके सिंपथाइजर है और वो उन्हें एक दिन बोलते हैं कि सारे जो टॉप म्यूजिशियंस है दुनिया के, उनकी लाइफ में एक चीज कॉमन है, उनकी लाइफ में कोई ना कोई ट्रेजेडी या ट्रेजिक घटना घटी है, उन्हें कोई ना कोई हार्ट ब्रेक जरूर हुआ है, जिसकी वजह से उस कशिश की वजह से वो अच्छे म्यूजिशियंस बन गए। अब जनार्दन की लाइफ तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही अच्छी है, it's like a bed of roses and कोई कॉम्प्लेक्सिटीज है ही नहीं, तो उन्हें लगता है कि उन्हें कैसे हार्ट ब्रेक हो सकता है और इसलिए वो एडवांस करते हैं हीर कौल की तरफ। nargish फकरी जो एक रिच एंड एरोगेंट गर्ल है, उनकी कॉलेज में ही पढ़ती है उनके साथ। हीर के इनिशियल इरिटेशन और एरोगेंस जो है, they give way to fondness and friendship. जब हीर को रियलाइज होता है कि ये जनार्दन एक्चुअली बहुत ही हार्मलेस और बहुत ही सिंपल सा लड़का है, उनकी फ्रेंडशिप और भी ग्रो करती है जब हीर उन्हें इनवाइट करती है उनकी खुद की शादी के लिए और उन्हें यानी जनार्दन को कश्मीर लेके जाती है। Like a loyal friend, Janardan goes with Heer and helps with the wedding preparations. शादी से पहले ही हीर रियलाइज करती है कि वो जनार्दन से प्यार करने लगी है और ये बात वो ना तो जनार्दन से कहती है और ना अपने पेरेंट्स को कहती है। शादी करके वो प्राग चली जाती है। यहां जनार्दन अपने घर से बाहर निकाले जाते हैं उनके भाइयों से because of a robbery he hasn't committed. And he tides over the difficult times by staying in a dargah. दरगाह में रहने चले जाते हैं और वहां पर अल्लाह के प्रेज में हिम्स गाते हैं। एक क्लासिकल सिंगर है उस्ताद जमील खान यानी शम्मी kapoor साहब, जो उन्हें सुनते हैं, उनकी गायकी को सुनते हैं और बहुत पसंद करते हैं। एंड वो एक म्यूजिक कंपनी के ओनर यानी ढिंगरा, that is Piyush Mishra, उन्हें कहते हैं कि तुम इस लड़के को साइन कर लो because इसका फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है, बहुत ही उज्जवल है। अब जो खटाना है, जो जनार्दन के सिंपथाइजर थे, वो उनका काम देखते हैं, वो उनके Business मैनेजर है। सडनली एक दिन Janardan gets an opportunity to go to Prague, मतलब उनकी म्यूजिक कंपनी प्राग लेके जा रही है कुछ म्यूजिशियंस को और जनार्दन भी उनके साथ चला जाता है। और वहां पर प्राग में उनकी मुलाकात होती है हीर से। हीर जिसकी शादी हो गई और वो प्राग चली गई है, वहां पर प्राग में वो देखते हैं कि हीर is battling depression, वो डिप्रेस स्टेट ऑफ माइंड में है और वो उसका इलाज करा रही है। प्राग में एक दूसरे से मिलकर दोनों बहुत खुश होते हैं और हीर की कुछ वाइल्ड फैंटेसीज है, अलग-अलग जगह जाना है, उन्हें मस्ती करनी है, जो उन्होंने जनार्दन के साथ दिल्ली में भी की थी। तो वापस जनार्दन के साथ जाके अलग-अलग जगहों पर जाकर, जहां पर अच्छे घराने की लड़कियां नहीं जाती है, वहां पर जाके देख के खुश होती है। एंड धीरे-धीरे वो एक दूसरे के करीब आते हैं and that is the time they have a wild and lustful time together. Of course Heer के जो हस्बैंड है बहुत ही अच्छे इंसान है और उनके इन लॉज है वो भी बहुत अच्छे समझदार हैं, उन्हें नहीं पता है कि हीर और जनार्दन के बीच में क्या चल रहा है। उन्हें अगर पता है तो बस इतना कि ये हीर का दोस्त है जो उन्हें डिप्रेशन से बाहर निकालने में मदद कर रहा है and to a large extent succeed भी हो रहा है। फिर एक दिन हीर के हस्बैंड और इन लॉज को पता चलता है उसके यानी हीर और जनार्दन के अफेयर के बारे में, और जनार्दन जिसने प्राग के लोगों का दिल बहुत ही जीत लिया है विद his songs, बहुत अच्छे अच्छे गाने गाकर उनका दिल जीत लेता है इन दिनों में। तो he is arrested for trespassing on Heer's property. Actually वो हीर को गुड बाय करने गया है because उसे इंडिया वापस आना है। तब पुलिस आकर उन्हें अरेस्ट कर लेती है और तभी हीर के हस्बैंड और इन लॉज को पता चलता है उनके अफेयर के बारे में। खैर वो तो इंडिया आ जाता है। After being jailed in Prague he is brought to India और वहां पर प्राग में हीर के मेंटल कंडीशन की हालत और भी खराब हो जाती है and she is hospitalized. Back in India, Janardhan is a rock star known by the name of Jordan. अब उसे जॉर्डन के नाम जाना जाता है। तो उसके बाद क्या होता है? Does he return to India और does Jordan go back to Prague? क्या उनकी मुलाकात होती है या कभी होती ही नहीं है? And what about Jordan's rise to fame? क्या वो Rockstar सही मायनों में Rockstar बनते हैं? What about Heer's illness? वो जो बीमार थी उसके इलनेस का क्या होता है? तो ये सब सवालों के जवाब फिल्म के सेकेंड हाफ में एंड प्री क्लाइमैक्स और क्लाइमैक्स में मिलते हैं। इम्तियाज ali और मुअज्जम बेग की कहानी जो है about a young man's rise to superstardom is quite different from the usual commercial fare. ऐसी कहानी शायद आपने कभी देखी नहीं है because it deals with the love story of a married woman and her college friend. Actually सबसे नई बात यह है कि इन दोनों को एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करने में, जो हीर का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है वो करने में इन दोनों को बिल्कुल भी गलत नहीं लगता है, कोई रिग्रेट्स नहीं है, कोई क्वाम्स नहीं है। हाउएवर the screen play, और स्क्रीन प्ले पेन किया है इम्तियाज ali ने, that is of the kind which would appeal to the classes mainly. Class audience को ये स्क्रीन प्ले पसंद आएगा, ये कहानी पसंद आएगी, लेकिन जो मासेस है, सिंगल स्क्रीन सिनेमा की ऑडियंसेस है और छोटे सेंटर्स की ऑडियंसेस जो है, उन्हें ये स्क्रीन प्ले और ये कहानी थोड़ी दिक्कत होगी एक्सेप्ट करने में। Also, the fact that Janardhan literally forcibly kisses Heer on her lips in Prague. सबसे पहले जनार्दन शुरुआत करता है जब वो हीर को अपने पास खींचता है और उनके लिप्स पर एक किस प्लांट करता है। That is too much for the orthodox Indians to accept because दो कारण है, एक तो वो शादीशुदा है और दूसरा जनार्दन हमारे ड्रामा का, हमारे फिल्म का हीरो है और जनरली हमारे हीरो और हीरोइंस प्योर होते हैं, ऐसी हरकतें नहीं करते, specially because she is a married woman and she is cheating on husband. The narrative style is also a bit confusing for the audience as overlapping scenes have been used to further the drama. मतलब जब वो अरेस्ट होता है उसके तुरंत बाद गाना शुरू हो जाता है, उसके तुरंत बाद कुछ और होता है, तो साइमल्टेनियसली तीन चार चीजें दिखाने की कोशिश की गई है। फिर वापस मैं रिपीट करूंगा, जो सिटी की यूथ ऑडियंस है, यंगस्टर्स है, उन्हें ये नैरेटिव स्टाइल बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी लगेगा।
इस नैरेटिव स्टाइल में कोई गलती नहीं है, कोई खामी नहीं है। It's just that it is so different कि जो ऑर्थोडॉक्स ऑडियंस है, जो कम समझदार ऑडियंस है, उन्हें ऐसे टाइप का नैरेटिव स्टाइल समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी, वो कंफ्यूज हो जाएँगे। So there will be two extreme reactions about the narrative style and about the drama per se. Plus side में यूनिवर्सली बात कर रहा हूँ, प्लस साइड में और भी अच्छी चीजें हैं। एक तो the making is very fresh और इस फिल्म का कैनवस बहुत बड़ा और बहुत ही वंडरफुल है। डायलॉग्स जो इम्तियाज ali ने लिखे हैं, they are very natural. The film is extremely colourful and youthful and for that section of the youth जो, जैसे मैंने पहले भी कहा, जो मॉरल्स जनार्दन और हीर के बारे में, अफेयर के बारे में, मॉरल्स के बारे में क्वेश्चन नहीं करती है, उनके लिए ये film is a veritably enjoyable fare. उन्हें तो बहुत मजा आने वाला है। एक माइनस पॉइंट है ड्रामा में और वो है कि कॉमिक और light moments they are few and far between. इससे ज्यादा कॉमेडी होती और इससे ज्यादा एंटरटेनिंग चीजें होती फिल्म में तो शायद ज्यादा मजा आता। The second half specially becomes dark and even depressing और इमोशंस जो है they don't draw tears. और कहानी में ऐसे पॉइंट्स है, फॉर इंस्टेंस हीर की बीमारियाँ, हीर बीमार रहती है, हीर का डिप्रेशन है, हीर को दूसरी बीमारी हो जाती है, प्लस हीर लव करती है जनार्दन से, जनार्दन को हीर नहीं मिलती है because हीर की शादी किसी और से हो जाती है। तो ये सब बातें हैं जो ऑडियंस को रुला सकती थी, मगर अनफॉर्चुनेटली ऑडियंस को रोना बिल्कुल नहीं आता है इस फिल्म में। So that is a minus point because after all it's a film about relationships, it's basically a love story. तो ये तो हुई बातें स्क्रिप्ट की। आइए अब एक नजर डालते हैं फिल्म के एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। रणबीर kapoor ने काम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किया है, बहुत ही बहुत ही बेहतरीन काम और उनकी एक्टिंग एक्सेलेंट है। और यह कहना गलत नहीं होगा that he has lived the role of Janardhan और Jordan. He has played the simpleton, the passionate lover and the rock star with aplomb. सारे रोल्स में, सारे शेड्स में वो खरे उतरे हैं and it will not be an exaggeration to say that his is an award winning performance and one which takes him to the next level. उनकी एक्टिंग की बहुत तारीफ होगी एंड उनकी एक्टिंग देखने के लिए बहुत से लोग जाएँगे because he has absolutely excelled himself. Nargis Fakhri makes a very promising debut. उनकी पहली फिल्म है and she looks pretty, does an extremely confident job. Actually, she would also qualify for awards in the best debut category. Kumud Mishra is lovely. वो जो सिंपथाइजर है, जो Business मैनेजर बन जाते हैं रणबीर kapoor के, he is lovely. Piyush Mishra is first rate, वो म्यूजिक कंपनी के ओनर है, Dhingra. Aditi Rao Hydari is very natural as the reporter. Shernaz Patel, dignified performance. Shammi Kapoor lends star value and delivers a mature performance in a short role. छोटा रोल है लेकिन he lends star value and of course उनके परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। मुआफिद अजीज, शिखा जैन और Avantika Akrekar, they are all right as Heer's husband, sister-in-law and mother-in-law respectively. Shreya Narayanan leaves a mark as Janardhan की sister-in-law. You know, वो जनार्दन की भाभी है and छोटा सा रोल है but she leaves her mark. As his brothers, Elawat and Arun Kumar lend the desired support. Devender Madan और baby Zoya, they make their presence felt in tiny roles as Janardhan's mother and niece.
शरद शर्मा हीर के फादर की भूमिका में he is okay. Sanjana is effective as Heer's younger sister Mandy. Akash Dahiya, Ram Menon, Vamsi Krishna और Parul Vaid, they lend ordinary support as Janardhan's college friends. बाकी सबने भी सपोर्ट ठीक ठाक किया है। ये हुई बात एक्टिंग की। अब देखते हैं डायरेक्शन और दूसरे टेक्निकल एस्पेक्ट्स इस फिल्म के कैसे हैं। इम्तियाज ali का डायरेक्शन इज फर्स्ट रेट, बहुत ही बेहतरीन तरीके से फिल्म बनाई है। He shot the film and he is delivered the film like a painting on celluloid. बहुत अच्छे colours, vibrant colours, colourful, youthful, but उनकी नैरेटिव स्टाइल जो है that will be loved by the youth in the cities, liked by the elite audience and not appreciated too much by the audience of the single screen cinemas and small centers. A.R. Rahman का संगीत जो है comprises some hit numbers and some which are not too easy on the lips. साडा हक, हवा हवा, सारी रात कतिया करूं और कुन फाया, ये चार बहुत ही अपीलिंग गाने हैं। एंड इरशाद कामिल के लिरिक्स जो है आर रिच एंड वंडरफुल। लेकिन यहां पर आपको बता दूं, गाने ये लव स्टोरी के गाने हैं, लेकिन गाने ऐसे नहीं हैं जो आप हर जगह पर गुनगुना सके। एक क्वालिटी होती है गानों की that you feel like singing when the songs are playing, but in this case the songs are not really the type which you feel like singing. In spite of that बहुत सूफियाना म्यूजिक है एंड एक सेक्शन ऑफ द ऑडियंस को ये म्यूजिक लाजवाब लगेगा। Song picturizations Ashley Lobo and Bosco Caesar. Bosco Caesar ने हवा हवा पिक्चराइज किया है, बाकी एशली लोबो के गाने हैं। So the song picturizations are refreshingly different. Anil Mehta की सिनेमेटोग्राफी इट्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। जो लोकेशंस है, फॉरेन लोकेशंस है प्राग के, वो बहुत ही सुंदर है एंड आंखों को ठंडक पहुंचाते हैं। Editing by Aarti Bajaj is very different in style from what one is used to seeing. बहुत अलग टाइप की एडिटिंग है and that editing will again appeal to the class audiences, not the masses. Production values of course are grand. तो ऑन द होल Rockstar कैसा Business करेगी Box Office पर? पहली बात तो Rockstar will be loved by one section of the audience, mainly the youth in the multiplexes in the big cities. But एक सेक्शन होगी, ऑडियंस की एक सेक्शन होगी, mainly the single screen audiences, masses and small centre audiences, और स्मॉल सेंटर्स में छोटे शहर भी इंक्लूडेड है, which will find the drama dark and depressing. उन्हें ड्रामा ज्यादा पसंद नहीं आएगा, प्लस उन्हें नैरेटिव स्टाइल भी ज्यादा पसंद नहीं आएगी। Given the film's high cost on the one hand, इसकी कॉस्ट है साठ बासठ करोड़ या थोड़ा और ज्यादा, and it's lovely start on the other hand. शुरुआत बहुत ही अच्छी हुई है, बहुत जगह से रिपोर्ट आई है कि हाउसफुल ओपनिंग हुई है, तो crossing the average mark shouldn't be a problem. It's an average film, a slightly above average film, but definitely not a hit.